Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahadiya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Instant Nimbu Soda Shikanji की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, 2 मिनट में बनकर रेडी हो जाती है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। Instant Nimbu Soda Shikanji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है जलानी के नींबू पाउडर के पैकेट। आपकी सिटी में जो भी नींबू पाउडर के पैकेट मिलते हैं रेडीमेड, आप वो ले सकते हैं, किसी भी कंपनी का, किसी भी ब्रांड का चलेगा। बस आपको ध्यान ये रखना है कि एक गिलास के लिए आपको एक नींबू पाउडर का पैकेट लगेगा। और उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है एक सोडे की बोतल। इस एक सोडे की बोतल से हम 3 से 4 ग्लास नींबू soda shikanji बनाकर, मैंने तीनों ग्लासेस के अंदर एक एक नींबू पाउडर का पैकेट डाल दिया है।
तैयार करेंगे। अब देखिए,
अब आप जैसे ही इस सोडे की बोतल को ओपन करेंगे, ढक्कन को, आप देखेंगे किस तरह से बबल्स जो है बहुत ही स्पीडली ऊपर आएंगे। आपको एकाएक इस ढक्कन को नहीं खोलना है, थोड़ा सा बबल्स को सेट होने देना है। उसके बाद आप इसको ग्लास के अंदर फिल करें, वरना आपकी सारी shikanji जो है बाहर आ जाएगी। देखिए इस तरह से पहले इसे आधा आधा फिल करें। जैसे आप इसे फिल करेंगे आपके बबल्स थोड़े बैठते जाएंगे। एक बार आप स्पून की हेल्प से इसे मिक्स कर लें अच्छे से, क्योंकि हमने इसके अंदर नींबू पाउडर डाला है, उसको अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है, वरना उसका टेस्ट नहीं आएगा फिर। ये देखिए बहुत ही स्पीडली आपको ये सारा काम करना है, वरना आपकी soda shikanji अच्छी नहीं लगेगी, क्योंकि उसमें बबल्स नहीं रहेंगे। जब बबल्स नहीं रहेंगे तो आपको shikanji पीने में मज़ा नहीं आएगा। ये देखिए जैसे ही आपके बबल्स थोड़े बैठ जाते हैं, आप थोड़ा थोड़ा soda इसके अंदर और ऐड कर दें। ये देखिए इस तरह से। अगर आप थोड़ा थोड़ा soda और ऐड नहीं करेंगे तो आपकी soda shikanji जो है वो सिर्फ आधी आधी ग्लास रह जाएगी। ये देखिए इस तरह से इसे बहुत ही स्पीडली मिक्स कर लेना है। उसके बाद फटाफट से इसके अंदर डाल देंगे आइस क्यूब। एक एक आइस क्यूब हम तीनों ग्लास के अंदर डाल देंगे। अभी इतना soda और बचा है कि हम एक ग्लास और soda shikanji बना सकते हैं। ये देखिए आपका Instant Nimbu Soda Shikanji बनकर बिल्कुल रेडी है। बस अब आप इसे फटाफट से सर्व करें। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, thank you.